Hello friends, welcome back to my channel Desi kitchen और मैं हूं ममता। आज के, आज हम एगलेस चॉकलेट केक बनाएंगे, वो भी बिना अवन के। घर में घर में जो नॉर्मल कढ़ाई होती है, आज हम उसी में इसे बेक करके बनाएंगे और आप इसे बहुत ही आसानी से घर पर भी बना सकते हैं। तो देर न करते हुए अपनी रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ हम कोई भी मेजर करेंगे तो एक मैंने कटोरी रखी है, उसी के मेजरमेंट से मैं आपको सब बताऊँगी। तो यहाँ पर मैंने ये कट, आधा कटोरी के करीब दही ले लिया है। ये फ्रेश दही है, मेरे घर का ही बना हुआ दही है, तो उसे ले लिया है मैंने। उसी कटोरी के मेजर से मैंने आधा कटोरी के करीब मैंने यहाँ पे ऑयल ले लिया है और ये अनफ्लेवर्ड ऑयल है, इसमें कोई भी फ्लेवर नहीं है। आप सरसों का तेल वगैरह इसमें यूज़ ना करें, इससे इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे आधा कटोरी के करीब मैंने चीनी लिया है। तो चीनी आप थोड़ा इसमें ज़्यादा ही ऐड करें, क्योंकि लेकिन हम लोगों को मीठा थोड़ा कम पसंद था, इसलिए मैं थोड़ा सा कम मैं इसमें यूज़ की हूँ। आप इसमें दो तीन चम्मच आप थोड़ा सा ज़्यादा डाल दें, डालें। उसके बाद ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और हमें इसे इसी तरह से अच्छे से मिक्स करना है ताकि ये जो तीनों चीज़ें हैं वो बहुत ही अच्छे से आपस में मिक्स हो जाएं और बस हमें इसी तरह से मिक्स करना है। यहाँ पे मैंने उसी कटोरी से मैंने एक कटोरी करीब मैदा लिया है। तो मैदा को मैं थोड़ा सा छान के ही हम इसमें जब भी यूज़ करेंगे मैदा छान कर ही यूज़ करेंगे। और इस कटोरी में एक चम्मच के करीब मैदा मेरा हमारा कम है, तो हम इसमें वो बाद में ऐड करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे अच्छे से छान लेती हूँ और एक कटोरी में एक एक चम्मच में और मैदा ऐड कर दूँगी। तो हम जो भी इसमें में सामान हम यूज़ कर रहे हैं वो सब हम कटोरी के मेजर से ही यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पे वन फोर्थ कटोरी के करीब मैंने यहाँ पे कोको पाउडर लिया है। तो हाँ फ्रेंड्स, मैं चॉकलेट केक आज कोको पाउडर से ही बना रही हूँ। तो कोको पाउडर को हम भी हम अच्छे से छान लेंगे और अब इन सभी चीज़ों को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो हमें इसे अच्छे से धीरे धीरे करके मिक्स करना है और बिल्कुल लम्स फ्री हमें एक बैटर बना के रेडी करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमें इसी तरह से करके मिक्स करना है। ये अभी बहुत ज़्यादा थिक लग रहा है। यहाँ पे मैंने एक कटोरी के करीब दूध लिया है, तो इसकी हेल्प से हम इसे अच्छा सा एक स्मूथ बैटर बनाएंगे। और फ्रेंड्स, इसमें दूध आप रूम टेम्परेचर का ही लें, इसमें कोई भी आप चीज़ अगर आप ऐड करते हो तो आप सब कुछ रूम टेम्परेचर पर ही होना चाहिए। वो बिल्कुल फ्रिज का निक-, फ्रिज से निकाल कर आप दूध मत ऐड करें या फिर बिल्कुल खौलता हुआ दूध भी इसमें ऐड ना करें। सब कुछ रूम टेम्परेचर पर ही होना चाहिए। अगर रूम टेम्परेचर पर नहीं होगा तो आपका केक ख़राब भी हो सकता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बस दूध की हेल्प से हम इसे अच्छा सा एक स्मूथ बैटर बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें करीब मुझे एक कटोरी के करीब मेरा दूध जो है इसमें लग गया है और इसे बस ऐसे ही मिक्स करते हुए हम एक लम्स फ्री बैटर बना लेंगे और इसे बहुत अच्छे से फेंट लेंगे ताकि हमारा जो केक बने वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा और फ्लफ़ी बने। तो ये देखिए, अभी भी हमारा जो बैटर बहुत थोड़ा सा थिक लग रहा है मुझे, तो इसमें थोड़ा सा दूध हम और ऐड कर देंगे और दूध के साथ हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमें इसी तरह से धीरे धीरे करके इसे मिक्स कर लेना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो बैटर है बहुत स्मूथ सा बन के रेडी है। हमें बस ऐसा ही बैटर चाहिए और बस ये अब रेडी है। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसको बनाने में मुझे एक कटोरी के करीब दूध लगा है और इतना दूध मैंने एक्स्ट्रा दूध लिया था तो ये इतना दूध हमारा बच गया है। उसके बाद एक कढ़ाई में मैं यहाँ पे थोड़ा सा नमक डालकर और थोड़ा सा इसमें मैं एक स्टैंड रख दूँगी, इसके साथ ही हम इसे बेक करेंगे। तो आप यहाँ पे कटोरी का भी यूज़ कर सकते हैं, कटोरी को भी आप पलट कर रख सकते हैं और उसके ऊपर आप जो है बैटर आप इसके ऊपर केक टिन आप रख सकते हैं। तो ये इसे हम 10 मिनट के लिए प्री हीट होने देते हैं। और यहाँ पे फ्रेंड्स मैं यहाँ पे केक टिन ली हूँ, तो अगर आप चाहो तो आप इसमें बटर पेपर भी लगा सकते हैं और अगर बटर पेपर नहीं है तो आप इस ट्रिक से भी आप इसे बेक कर सकते हैं, जिससे आपका केक बिल्कुल भी केक टिन में नहीं चिपकेगा। तो यहाँ पे मैंने बटर लिया है, तो बटर को मैं इसमें अच्छे से डालकर चारों तरफ मैं इसे अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी और बहुत अच्छे से हमें इसे स्प्रेड करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे चारों ओर से बहुत अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। स्प्रेड करने के बाद मैं इसमें एक चम्मच के करीब मैं इसमें मैदा ऐड कर दूंगी और उसे चारों ओर से डस्ट कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक चम्मच मैदा डाल दिया और इसे मैं चारों तरफ से हम इसे अच्छे से डस्ट कर लेंगे। और ये अगर आप इस तरह से केक टिन बना के अगर केक बनाते हैं तो वो केक आपका बिल्कुल भी नहीं चिपकता है, बहुत अच्छे से निकल के आ जाता है। और एकदम जैसे आप बटर पेपर का यूज़ कर, करते हैं बिल्कुल वैसा ही केक बन के रेडी होता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो इतना मैदा बचा है हम इसे अच्छे से निकाल लेते हैं और ये देखिए हमारा केक टिन बन के रेडी है। और अब बैटर में हम एक चम्मच करीब यहाँ पे विनेगर का यूज़ करेंगे। तो विनेगर जब हमने दूध ऐड किया था आप उस समय भी डाल सकते थे, लेकिन मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। तो एक चम्मच हम इसमें विनेगर ऐड कर देते हैं। विनेगर ऐड करने से जो ये केक है हमारा बहुत ही जालीदार बन के रेडी होता है, बहुत ही फ्लफ़ी बनता है। तो मैंने इसको इसमें ऐड डाल, डालने के बाद अच्छे से हम इसे मिक्स कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने बेकिंग पाउडर लिया है, तो एक टीस्पून के करीब इसमें हम बेकिंग पाउडर का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं एक टीस्पून के करीब बेकिंग पाउडर ले लेती हूँ और ये बेकिंग पाउडर भी हम इसे डायरेक्ट ऐड नहीं करेंगे, हम इसे छान कर ही ऐड करेंगे। तो मैं इसे छन्नी में डाल देती हूँ और इसे हम अच्छे से छान लेते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे बेकिंग सोडा का यूज़ करूँगी। तो बेकिंग सोडा जो है वन फोर्थ टी स्पून ही हमें लग चाहिए। तो यहाँ बेकिंग सोडा का यूज़ आप बहुत थोड़ा ही करें। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैं बिल्कुल थोड़ा सा वन फोर्थ स्पून ही टी स्पून ही बेकिंग सोडा ले रही हूँ और इसे हम भी हम अच्छे से छान लेते हैं। और अब ही अब इन सबों को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेते हैं बैटर के साथ। और हमें इसे एक डायरेक्शन में ही अच्छे से मिक्स करना है, क्योंकि बैटर को तो हमने बहुत अच्छे से पहले ही अच्छे से मैंने फेंट लिया है, तो हमें इसे ज़्यादा फेंटने की ज़रूरत नहीं है। बस ये जो हमने बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा डाला है वो हमारे बैटर में अच्छे से मिक्स हो जाए, बस हमें इतना ही इसे फेंटना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे बहुत अच्छे से फेंट लिया है। और अब इसके साथ ही हमारा जो केक टिन है, हम तुरंत हम उसमें इसे डालकर और बेक करने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए हमारा ये बैटर बहुत स्मूथ सा हमने इसमें फेंट के रेडी कर लिया है। अब हम हमारा जो केक टिन है हम डायरेक्ट इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए हमारा बैटर बहुत ज़्यादा पतला और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए, अदरवाइज़ केक जो है बहुत अच्छा नहीं बनेगा, फ्लफ़ी नहीं बनेगा। तो आप बैटर की कंसिस्टेंसी आप जो है आप देख सकते हैं कि वो कैसी है। बस इसको हम अच्छे से डालने के बाद इसे हम थोड़ा टैप कर देंगे ताकि इसके अंदर जो भी एयर बबल्स होंगे वो निकल जाएंगे। और बस इसे हम कढ़ाई में हमने जो 10 मिनट के लिए प्रीहीट कर दिया, ये गर्म हो गया है। अब इसे हम रख कर 35 टू 40 मिनट्स के लिए हम इसे बेक करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे और इसे हम ढक देते हैं। और 40 मिनट्स बाद जब हम इसे चेक करेंगे तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारा केक यहाँ बन के बिल्कुल रेडी है। और अब हम इसे टूथपिक से चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने टूथपिक इसमें डाला, हमारा टूथपिक बिल्कुल क्लीन निकला है, यानी ये हमारा जो केक है वो बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। मैं एक बार और चेक कर लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने एक बार और चेक कर लिया और ये हमारा जो केक है बहुत अच्छे से बेक हो गया है। मैंने चारों तरफ इसे डालकर अच्छे से चेक कर लिया है और इसके हमारा टूथपिक जो है बिल्कुल क्लीन क्लीन है। अब हम इसे निकाल लेते हैं और निकालने के बाद इसे हम हल्के गीले कपड़े से ढक देंगे टेन मिनट्स के लिए, ताकि ये जो ऊपरी जो हमारी परत है वो सॉफ्ट हो जाए, हार्ड ना हो। और ये हमारा बहुत ही यम्मी सा स्पॉन्जी केक बन के रेडी है। अब इसे डीमोल्ड कर लेंगे। डीमोल्ड करने के लिए हम इसे उल्टा कर देंगे और आप देख सकते हो बिना बटर पेपर के भी हमने कितना अच्छा आ, केक बना के रेडी किया। और ये देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा और कितना ईजिली हमारा जो केक है वो निकल के रेडी हो गया है। और ये बहुत बहुत ज़्यादा ही स्पॉन्जी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा मॉइस्ट केक बन के रेडी हुआ है। और ये देख सकते हैं आप, ये अभी हल्का गर्म भी है तो बहुत ही, आप चाहें तो केक हम इस तरह से भी बना के खा सकते हैं। और ये Chocolate Cake तो बच्चों को बहुत ज़्यादा ही पसंद आता है। तो आप अगर चाहो तो आप इस तरह से बना सकते हैं। इसके ऊपर आप थोड़ा सा गार्निश कर सकते हैं, किसी भी चीज़ से थोड़ा सा डेकोरेट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा सा गनाश के साथ इसे डेकोरेट करूँगी और थोड़ा सा मैं इसके अंदर भी गनाश को थोड़ा सा इसका एक लेयर लगाऊंगी, तो इसलिए मैंने इसे बीच से कट कर लेती हूँ। मैंने इसके लिए एक घंटा मैंने इसे फ्रिज में रख दिया कि थोड़ा सा ये थोड़ा सा सेट हो जाए जो हमारा केक है। आप जब भी आइसिंग करें तो एक घंटा आप फ्रिज में रख कर ही करें, इससे जो आइसिंग होती है बहुत अच्छी होती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारा केक कितना जालीदार और कितना मस्त दिख रहा है, बहुत ही स्पॉन्जी केक बन के रेडी है। इसमें मैं थोड़ा सा शुगर सिरप के साथ मैं इसे अच्छे से मॉइस्ट कर लूँगी और मैंने बस इसी लेयर में थोड़ा सा शुगर सिरप लगाया है, अदरवाइज़ हमें कहीं भी लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारा केक ही इतना सॉफ्ट बना है कि हमें इसकी ज़रूरत नहीं है।
और इसके ऊपर मैं थोड़ा सा गनाश डाल दूँगी। अगर आपके गनाश नहीं है तो आप चॉकलेट को भी मेल्ट करके इस तरह से आप बना सकते हैं। गनाश की रेसिपी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, बस इसे मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। चारों ओर एक पतली सी मैंने लेयर लगा दी है। और जो हमारा अब दूस, इसको मैं एक केक, जो केक का जो बोर्ड होता है मैं उसके ऊपर ले लेती हूँ ताकि जो हम इसके ऊपर जो गनाश स्प्रेड करें तो अच्छे से ईज़िली ईज़िली हो जाए ताकि हमें बाद में उठाने की ज़रूरत ना पड़े। ये देखिए फ्रेंड्स, बस इसे डालने के बाद हम इसके जो दूसरी लेयर है हम इसके ऊपर अब उसे रख देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ केक की जो दूसरी लेयर है मैं इसके ऊपर अच्छे से रख देती हूँ। और बस ये हमारा केक बन के रेडी है। और इसके ऊपर हम थोड़ा सा चॉकलेट्स का जो गनाश है उसके ऊपर भी हम इस पर डाल देंगे और इसे अच्छे से कवर कर देंगे। ये देखिए, आप इसमें अपने अकॉर्डिंग आप चाहो तो इसमें क्रीम, व्हिपिंग क्रीम से भी आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं, बट मैं आज इसे सिंपल ऐसे चॉकलेट गनाश से ही डेकोरेट कर रही हूँ। और इसे हम अच्छे से स्प्रेड करके चारों ओर अच्छे से फैला देंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारा केक है बहुत ही यम्मी सा बन के रेडी है। बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा Chocolate Cake पसंद आता है। अब मेरे पास ये मिनी ओरियो बिस्किट है, मैं इससे एक सिंपल सा डेकोरेशन कर दूंगी, डेकोरेट कर दूंगी। और ये देखिए, बस इसी तरह से आप चाहो तो कोई और भी डिज़ाइन आप इसमें डाल सकते हैं, आप कोई भी डिज़ाइन से आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं। बस इसी तरह से मैं इसे चारों ओर अच्छे से फैला दूंगी। यहाँ पे मैंने थोड़े से चॉक जो चॉकलेट सिरप है उससे थोड़ा सा मैं इसके ऊपर स्प्रेड कर दूंगी। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा यम्मी सा Chocolate Cake बनके बिल्कुल रेडी है। तो आप भी इसे बनाएं और ये बहुत ही यम्मी, बहुत ही स्पॉन्जी बना था। तो बस ये बनके रेडी है। आप इसे जब चाहें तब इसे आसानी से घर पर ही बना सकते हैं बिना एग के। और ये देखने में जितना अच्छा लग रहा है ये खाने में भी उतना ही टेस्टी लगता है। और ये बच्चों को तो बहुत पसंद आता है क्योंकि बच्चों के लिए तो चॉकलेट बहुत ही पसंद है, ओरियो बिस्किट भी बहुत अच्छी लगती है, तो इसलिए मैंने इसे ओरियो बिस्किट के साथ ही डेकोरेट किया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इसे आपको कट के दिखाती हूँ कि कितना ईजिली कट भी हो रहा है। बहुत आसानी से मैं इसे कट भी कर पा रही हूँ। ये बिल्कुल बहुत ही बहुत ज़्यादा ही ये सॉफ्ट बना था। और ये देखिए इसके अंदर की जाली जो है मैं आपको दिखाती हूँ इसके अंदर से। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए इस ये कितना स्पॉन्जी दिख रहा है और कितना इसमें बहुत ही अच्छा ये बन के रेडी हुआ है। तो आप भी इसी तरह से बनाएं और इंजॉय करें। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इसे एक बार बाइट खा के भी देखती हूँ। और ये देखिए ये बहुत ही यम्मी सा हमारा केक बनके रेडी है। और आप भी इसी तरह से घर में आसानी से बना सकते हैं। कोई भी इसमें बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ, मैं उस, मैं उसका सलूशन आपको ज़रूर बताऊंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा Chocolate Cake बनके रेडी है। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि ऐसी ही वीडियोज़ मैं आपके लिए लेकर आती हूँ। फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Okay, bye and take care.